नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं आपके साथ अंकिता। ipl का नया सीजन शुरू हो रहा है। पिछले कई सीजन की तरह इस बार भी एक ही नारा रहेगा कि इस साल कप नाम डे, यानी इस साल कप हमारा होगा। RCB के कई फैंस इस उम्मीद के साथ इस नारे को स्टेडियम से लेकर सोशल मीडिया तक इस्तेमाल करेंगे। इसी बीच ipl से पहले RCB की टीम बड़े बदलाव की तैयारी कर रही है। जी हां, दरअसल RCB 19 मार्च को अनबॉक्स इवेंट कर रही है। इस दौरान एक घोषणा की उम्मीद की जा रही है जिसमें टीम का नाम बदला जा सकता है। RCB की टीम ने इसे लेकर एक बड़ा संकेत दिया है। दरअसल बेंगलुरु का नाम साल 2014 में बदलकर बेंगलुरु कर दिया गया था, लेकिन RCB की टीम ने अपने नाम में कोई बदलाव न करते हुए पुराने नाम के साथ ही खेलने का फैसला किया था। अब ये फैसला स्थानीय समर्थकों के लंबे प्रदर्शन का नतीजा है, जो लंबे समय से बदलाव पर जोर दे रहे थे। हालांकि इसे लेकर RCB की ओर से कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है, लेकिन टीम ने इसे लेकर एक संकेत भी दिया है। RCB टीम में शामिल खिलाड़ियों ने प्रैक्टिस भी शुरू कर दी है। जी हां, लेकिन टीम के कुछ सीनियर खिलाड़ी अभी भी शामिल नहीं हुए हैं। खासकर फैंस को Virat Kohli का इंतजार है। इस साल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के नजरिए से ये सीजन Virat Kohli के लिए काफी अहम माना जा रहा है। Virat Kohli इंग्लैंड में बेटे के जन्म के बाद से ही cricket से दूर थे। ऐसे में उनकी वापसी टीम के लिए काफी अहम मानी जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Virat Kohli 17 मार्च को RCB यानी कि अपनी IPL team Royal Challengers Bangalore का कैंप ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर ऐसा होता है तो यह खबर RCB के फैंस का जोश बढ़ाने वाली है। वैसे आपको बता दें कि फिलहाल Virat Kohli लंदन में मौजूद हैं। वो पिछले कई दिनों से वहीं हैं। उनके लंदन में होने की वजह से उनके बेटे अकाय का जन्म रहा है। दूसरे बच्चे के जन्म को लेकर Virat Kohli इंग्लैंड के खिलाफ पांच टेस्ट मैचों की सीरीज से बाहर थे। cricket फील्ड पर टीम इंडिया के लिए आखिरी बार खेलते हुए Virat Kohli इसी साल जनवरी में दिखे थे। उन्होंने 17 जनवरी 2024 को अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी के तौर पर आखिरी इंटरनेशनल मैच खेला था। वो अगर 17 मार्च को RCB के कैंप से जुड़े तो पूरे 60 दिन बाद cricket के मैदान पर वापसी करेंगे। Virat Kohli ipl के पहले सीजन से ही RCB का हिस्सा रहे हैं। इस दौरान उन्होंने इस फ्रेंचाइजी के लिए कप्तानी भी की है और अब बतौर खिलाड़ी भी खेल रहे हैं। ipl की बिसात पर Virat Kohli के नाम छोटे बड़े जितने भी रिकॉर्ड हैं, उन्होंने RCB के नाम आ, कई सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं। 12 मार्च 2024 को RCB के साथ Virat Kohli के कनेक्शन को 16 साल भी पूरे हो गए हैं। cricket से लंबे ब्रेक के बाद सीधे IPL 2024 में वापसी करने जा रहे Virat Kohli और इस बार खिताबी जीत के उस अधूरे ख्वाब को भी पूरा करने की कोशिश करेंगे। इसके लिए जरूरी है कि उनके बल्ले का चलना, जिसके लिए उनका अभ्यास जल्द ही जोर पकड़ने वाला है। अगर virat RCB के लिए रनों का अंबार लगाते हैं तो ये न सिर्फ RCB को इस बार ipl का खिताब दिलाने का काम कर सकता है, बल्कि उन लोगों का भी मुंह बंद करा सकता है जो ये मानकर चल रहे हैं कि Virat Kohli को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम इंडिया से बाहर रहना चाहिए। तो इस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि एक भी खबर मिस ना होने पाए।